हम सभी को पता है कि titanic तो डूब चुका है, लेकिन titanic को ऐसे चांसेस थे कि वो बच भी सकता है, लेकिन फिर भी नहीं बचा। तो चलिए हम जानते हैं वो क्या चांसेस थे और titanic ने क्यों उस चांसेस को यूटिलाइज नहीं किया। बात है कि साल 1912 अप्रैल 10 को titanic जहाज ने साउथैम्पटन इंग्लैंड से लेकर अमेरिका की ओर बढ़ता गया। साउथैम्पटन इसकी शुरुआत थी और इसका डेस्टिनेशन था न्यूयॉर्क। और दो दिन बाद 12 अप्रैल 1912 को titanic शिप को दूसरे जहाज़ों से आइसबर्ग्स की वार्निंग मिली, लेकिन तब भी titanic अपनी रफ्तार को कम नहीं किया। अगर titanic यहाँ पे अपना रफ्तार को कम किया होता तो भी बच सकता था, लेकिन रफ्तार ज़्यादा रखने की वजह से ये बच नहीं सका। और दो दिन बाद 14 अप्रैल 1912 की रात titanic की आखिरी रात थी। उस रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट पे एक बड़े आइसबर्ग से titanic ने टकरा गया और titanic के बेसमेंट में जो 16 कंपार्टमेंट्स थे उसमें 6 कंपार्टमेंट्स डैमेज हो चुके थे, इसलिए वो डूब चुका था। titanic के बेसमेंट में चार कंपार्टमेंट टूटे होते तो भी बच सकता था, लेकिन छह कंपार्टमेंट्स टूटने की वजह से वो बच नहीं सका। titanic को बचने के लिए और भी चांस है, वो पार्ट टू में हम बताएंगे।